नमस्कार साथियों, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे YouTube channel Gurudev real estate developers के अंदर। साथियों, जैसे कि हम समय समय पर आप लोगों के लिए Greater Noida के अंदर, Yamuna expressway के अंदर डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स की, डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन की, प्रोग्रेस की, डेवलपमेंट की, करंट सिचुएशन की वीडियोस के द्वारा जानकारी देते रहते हैं। तो उसी क्रम में आज हम आपको बताने वाले हैं Greater Noida की एक जो सबसे पॉश सोसाइटियों में जिसकी काउंटिंग होती है, जिसकी लोकेशन, जिसका साइज, जिसमें अंदर रहने वाली जेंडरी का काफ़ी मतलब Greater Noida के अंदर एक पॉश सेक्टर्स में गिनती होती है। तो साथियों, उस सोसाइटी का नाम है ग्रीनवुड सोसाइटी करके। ग्रीनवुड सोसाइटी की जो लोकेशन है जो पी थ्री से आपका यह एक्सप्रेसवे की तरफ रोड जाता है, नोएडा एक्सप्रेसवे पर नॉलेज पार्क स्टेशन की तरफ मेन साठ मीटर रोड है। इस रोड को लोकेटेड करती हुई सोसाइटी, इस रोड के फ्रंट पर सोसाइटी है। सोसाइटी का जो स्थापना कह लीजिए आप, सोसाइटी की जो, या आप कह लीजिए लेट इसका स्टोन डाउन हुआ था वो 2000 के आसपास हुआ था। सोसाइटी काफ़ी मतलब हाईली सिक्योरिटी सोसाइटी है, गेटेड सोसाइटी है। लोकेशन बिल्कुल एकदम मेन सिक्सटी मीटर रोड पर है। परी चौक से दो मिनट की कनेक्टिविटी है, मेट्रो स्टेशन से दो मिनट, एक्सप्रेसवे से आप दो मिनट में कहीं आ सकते हो, जा सकते हो। और सबसे जो इसकी एडवांटेज वाली बात है, जो मैं बार बार कह रहा हूँ, सेफ्टी सिक्योरिटी वाइज, उसका रीज़न क्या है, रीज़न बता देता हूँ। क्योंकि ग्रीनवुड सोसाइटी जो अथॉरिटी द्वारा अलॉटेड की गई थी वो सिर्फ आईपीएस, इंडियन पुलिस सर्विस, उन अफसर्स को की गई थी। उसके अलावा मतलब उस टाइम पे कोई प्रोसीजर दूसरा नहीं था। तो जो लेने वाले सब लोग थे, जो अलॉटेड लोग थे, सारे आईपीएस अफसर थे। तो आईपीएस अफसर है, इस वजह से आप जाहिर है कि भाई उनके अंदर फिर वहाँ सेफ्टी, सिक्योरिटी, मैनेजमेंट, अंदर का जो एनवायरनमेंट, वो आप समझ सकते हो किस टाइप का है। तो वो सब देखते हुए ग्रीनवुड सोसाइटी को Greater Noida की पॉश सोसाइटियों में काउंटिंग होती है। जिसकी सोसाइटी में जो सबसे अहम चीज़ है, इसमें जो प्लॉट्स का साइजेस है, इस सोसाइटी में मतलब आप कह लीजिए क्रम, मतलब कोई छोटा बड़ा ना कर करके, साइज छोटा बड़ा ना करके, एक इक्विवेलेंट के तौर पे सारे अफसर के लिए 300 मीटर का, 299 मीटर का एक ही साइज के सारे प्लॉट अलॉटेड किए गए। सोसाइटी में सारे के सारे प्लॉट 300 मीटर के साइज के प्लॉट हैं। और प्लॉट्स के सामने जो मैक्सिमम, मतलब आप मान लीजिए सभी रोड्स 12 मीटर के मिनिमम रोड है। पार्क वगैरह चार पांच अंदर पार्क है, एक मेन सेंट्रल पार्क, उससे अलग और चार पांच पार्क है। तो हर पार्क का मेंटेनेंस, लोकेशन, उनका मेंटेनेंस कह लीजिए आप, और सेफ्टी सिक्योरिटी एकदम ए वन क्लास से थ्रू होती है। आप मतलब आप किसी और सोसाइटी में भी मतलब क्वेरी और आपकी इंक्वायरी तो हर जगह होती है, बट सोसाइटी में एंट्री के लिए आपको वहाँ पर मतलब जा कर के आपको प्रायर परमिशन लेनी होती है। जब तक ये अंदर से परमिशन अप्रूव नहीं हो सकती आप एंट्री नहीं कर सकते। तो इस वजह से सिक्योरिटी के मामले में काफ़ी वो पॉश सोसाइटी है। और साइजेस भी मैंने बता दिए, एक ही साइज़ है 300 मीटर का, तो इस वजह से कोई छोटा साइज़ कोई और बड़ा साइज़, तो एक बहुत मतलब डिसेंट साइजेस है। 300 मीटर का अच्छा खासा बड़ा साइज़ होता, उसी लेवल के सारे प्लॉट्स है। इसकी बात करें इसकी बसावट की, तो इस सोसाइटी के अंदर अभी आज की डेट में करीब करीब 50% यानी आधी से ज़्यादा सोसाइटी डेवलप्ड हो चुकी है, आधे से ज़्यादा मकान बने हुए हैं। मैक्सिमम मकान में जो रिटायर्ड अफसर्स हैं या अभी ऑन सर्विंग है, खुद ही ज़्यादा रहते हैं और किसी को रेंटेड पे परमिशन भी कम ही देते हैं। और सबसे ज़्यादा जो इस सोसाइटी का मैनेजमेंट है, अंदर का आर डब्ल्यू है, सोसाइटी की जो अंदर टीम है, वो सारे इन्हीं अफसरों के हाथ में है। तो सारे I P S अफसरों के हाथ में है, तो जाहिर सी बात है उसका मेंटेनेंस, उसकी सिक्योरिटी, उसकी सेफ्टी, उसमें कुछ भी कॉम्प्रोमाइज़ करने वाली कंडीशन होती नहीं है। तो सोसाइटी लेने के, रहने के लिहाज से, सेफ्टी के लिहाज से और लोकेशन के लिहाज से, सारे ही लिहाज से सोसाइटी अपना एक अलग स्थान रखती है। इसी वजह से सोसाइटी की काफ़ी डिमांड रहती है इसमें प्लॉट्स की, और ज़्यादा डिमांड होने की वजह से इतने प्लॉट्स मार्केट में कह लीजिए या परचेज़ करने के लिए आ भी नहीं पाते। लिमिटेड एक दो नंबर प्लॉट्स आते हैं, बायर्स ज़्यादा होते हैं, तो आसानी से अवेलेबिलिटी होती नहीं है, बाकी लोगों की चॉइस होती है, तो समय समय पे प्लॉट्स आते रहते हैं, मिल जाते रहते हैं। दूसरा सबसे बड़ा जो अहम इसमें एक और फैक्टर है कि आप पैसे आपके पास है, ठीक है, पैसे हो हैं, फाइनेंस करा सकते हैं, बैंक वगैरह हो सकते हैं, लेकिन इसमें जो परचेजर जो है बायर, उसका पहले सोसाइटी जो है वो प्रोफाइल मैंडेटरी चेक करती है। यानी अंदर सोसाइटी की एनओसी आपको तब मिलेगी, पहले सोसाइटी आपका एक इंटरव्यू बेस पे एक आपका पर्सनल प्रोफाइल का इंटरव्यू होता है, उसमें वो बायर करने वाले इंसान का या जो भी व्यक्ति लेने का इच्छुक है उसका प्रोफाइल चेक करते हैं। उसमें इन्होंने जो क्राइटेरिया किया हुआ है, मतलब इवन आप आईपीएस अगर अफसर सोसाइटी है तो अगर आईपीएस है तो आप इजी, उसमें तो कोई इशू नहीं होगा, ले ही सकते हैं। आईपीएस हो गया, आईएएस हो गए, पीसीएस हो गया, तो उस कैडर को तो कोई ज़्यादा इशू होती नहीं, क्योंकि सेम डिपार्टमेंटल है, सेम प्रोफेशनल है। लेकिन दूसरे बिहाफ भी इन्होंने थोड़ी सी उसमें हल्की सी छूट दी है कि आप अगर किसी गवर्नमेंट के एवन क्लास ऑफिसर्स हैं किसी भी सेक्शन में, सेंट्रल गवर्नमेंट अथवा स्टेट गवर्नमेंट या जुडिशियली में जजेस हैं या मतलब और कुछ हायर रैंक है, तो उन लोगों के लिए भी कंसेशन टाइप में ये अप्रूव्ड एनओसी कर देते हैं। तो सबसे पहले तो इस सोसाइटी में आप परचेज करने का प्लान बता रहे तो एक प्रोफाइल बेस पर सोसाइटी एनओसी को देती है, तो उसके लिए एक ठीक ठाक प्रोफाइल मतलब ए वन क्लास का ऑफिसर उस ग्रेड से रिलेटेड संबंधित उन्हीं लोगों को सिर्फ ट्रांसफ़र हो सकता है। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट के किसी भी सेक्टर के किसी भी एम्प्लॉय को हो सकता है। तो इन्होंने अपना क्राइटेरिया रखा हुआ है, क्योंकि सोसाइटी में इस तरह के लोग रहते हैं तो इनको भी उम्मीद है कि इसी तरह के लोग जो कुछ बेचना चाहते हैं और नए लोग आए वो भी इसी टेस्ट के लोग आए। आपके आर्मी के कर्नल, ब्रिगेडियर, जनरल, इनको भी इजीली ट्रांसफ़र हो जाता है, इनको भी टीएम हो जाता है, मतलब परमिशन मिल जाती है एनओसी। तो परचेज़ करने के लिए सबसे पहले तो थोड़ा सा अपना प्रोफाइल का ध्यान रखना होता है। प्रोफाइल का मैंने आपको बता दिया तीन चार इशू है इस तरह के, तीन चार मिलते हुए प्रोफेशनल के वो है, वो होना चाहिए। प्लस अवेलेबिलिटी थोड़ी टफ होती है। साइजेस मैंने कहा कोई छोटा देखने लगे, छोटा ना साइज है तीन सौ से ना कोई तीन सौ से ज़्यादा बड़ा है, तीन सौ मीटर का साइजेस है। और अगर बात करें इसकी फाइनल प्राइस की बात करते हैं तो आज की डेट में अगर यहाँ प्राइस की बात करोगे तो मिनिमम एक लाख रुपए पच्चीस हज़ार पर मीटर से डेढ़ लाख रुपए पर स्क्वायर मीटर तक का रेट है। यानी सवा लाख रुपए मीटर से लेकर के और मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए मीटर तक का रेट यहाँ पे आज की डेट में जो है वो डिपेंड करता है रेट प्लॉट की लोकेशन के ऊपर। कॉर्नर का प्लॉट है, पार्क फेसिंग प्लॉट है, अच्छी फेसिंग का प्लॉट है, मेन एंट्री पे प्लॉट है, तो मैक्सिमम रेट तक जा सकता है डेढ़ के आसपास का। जनरल प्लॉट है, मतलब एवरेज प्लॉट है वो है, तो मिनिमम रेट आपको सवा से नीचे नहीं मिलेगा। तो रेट का मैंने आपको आइडिया बताया, लेने के लिए क्राइटेरिया क्या है उसका मैंने आइडिया बताया आपको, इसकी कनेक्टिविटी के बारे में बताया, इसकी लोकेशन के बारे में बताया, और ये बताया कि क्यों इस सोसाइटी को पॉश कॉलोनी की काउंटिंग में रखा जाता है। तो सारा सब जो मैंने सारी सब चीज़ें सब्जेक्ट रखा है उसे देख करके आपको लग गया होगा कि पॉश कॉलोनी इसको क्यों कहते हैं। साइज़ हो गया, अंदर रहने वाले लोगों का प्रोफाइल हो गया, अवेलेबिलिटी कम होना, और सबसे बड़ा इसकी जो मेन एकदम सिक्सटी मीटर रोड पर लोकेशन है, तो ऐसी कम ही सेक्टर्स की लोकेशन आती है जो सीधी डायरेक्ट एंट्री साठ मीटर से हो। तो साथियों ये आज मैंने आपको बताया Greater Noida की one of the most posh society sector, society colony Greenwood के बारे में, जिसमें तीन सौ मीटर का साइज अकेला, उससे रिलेटेड मैंने सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को समझाई है। इस सोसाइटी से संबंधित और कोई क्वेरी हो आपकी या और कोई दूसरी आपकी जानकारी हासिल करना चाहते हैं या सोसाइटी में प्लॉट सेल करना चाहते हैं, परचेज करना चाहते हैं, उससे संबंधित कोई भी जानकारी आप हमारे YouTube चैनल पर दिए गए नंबरों पर ले सकते हैं। आप कभी भी नंबरों पर चौबीस घंटे कॉल कर सकते हैं, किसी भी जानकारी के लिए हमें पूछ सकते हैं। ईजीली हम आपको सारी डिटेल उपलब्ध कराने की कोशिश करेंगे।
तो साथियों, समाप्त करते हैं आज की वीडियो को। नेक्स्ट में किसी और अच्छे सेक्टर के साथ, अच्छी वीडियो के साथ आपसे दोबारा मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।